हेलो फ्रेंड्स मॉस्ट विल्कम टू यूटीब चैनल सक्सेस वर्ड एम से क्यू तो चलिए आज हम ब्याहर पुलिस फायर में 2020 के लिए क्रैस कोर्स 18 को लेकर आ चुक है इससे पहले आपका टोटल सत्रक्रैस कोर्स हो चुका है अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख प्रकास वर्ष किसका मात्रक है उद्या का दूरी का सक्तिका या उप्षण डी इन में से कोई नहीं चलिए कुछ समय देते हैं सोचके बताइए लाइफ टेट में सभी लोग आंसर करेंगे और यह क्लास आपका हर सुबा साथ बजे होती है तो साथ बजे सभी को आधना है प्रकास वर्ष यह आपका दूरी का मात्रक है उप्षण बी इस प्रस्ण का राइट आंसर हो जाएगा चलिए इस एक साथ आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण आपके स्क्रीन पर है वायुमंडलिय दाब को किसी यंत्र से मापा जाता है बैरोमीटर टोकोमीटर फैदोमी यह आप्षण डी हाइगरोमीटर चलिए बताएंगे जल्दी से लाइप्षण में इसका आंसर क्या होगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सकाइब ने किया है तो जो भी चैनल को सब्सकाइब कर लेंगे और साथ में सेसन को भी लाइक कर देंगे तो चलिए इस प्रस् प्रसों के से प्राप्ठ होता है फंसे बीत से फूल से यह अप्षण डी तना से है तो चलिए ठीश्य नंह personality आपका इस के साथ लाजएगा बीज से ठीक है तो चलिए चोथे निमर प्रस्ण का राइट अंसर आपका उप्शन C के साथ चला जाएगा ठीके दोस्तों क्या जाएगा सिख इस प्रस्ण का राइट आंसर हो जाएगा चलिए इस एक साथ आगे बढ़ते हैं अगला कॉस्ण आपके स्क्रिंप पर इंसूलीन किसके दुवा स्रावित होता है बताएंगे जली से इसका राइट अंसर क्या होगा अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नेकिया तो प्लीज सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर देंगे तो चलिए इस प्रस्ण का सही जबाब आपका ऑप्शन एक साथ चला देगा अगना से ठीके द प्रस्ण का सही जबाब जो है आपका ऑप्शन डी के साथ चला देगा एल्यूमिनियम का आयसक है ठीक है बॉक्साइट ऑप्शन डी इस प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा चलिए इसे इस साथ आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण स्क्रीन पर है गीता राहसी के लेखक क कौन है अबुल फजल मैठली स्रंगुप्त बाल गंगाधर तिलक या इनमें से कोई नहीं अगर आपको किसी भी कोशन में डाउट होता है तो आप कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं तो चलिए इस प्रस्ण का सही जबाब आपका ऑप्शन सी के साथ चला देगा बाल प्रस्ण का सही जबाब आपका ऑप्शन चला देगा बी के साथ बौध्धों का ठीक है तो तो इस प्रस्ण का सही जबाब है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण भारत का सबसे बड़ा बाग आरक्षी छेत्र कौन सा है बताएंगे जली से इसका राइट अंसर क्य काफी इंपोर्टेंट है तो आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है तो इस प्रस्ण का सही जबाब आपका ऑप्शन चला देगा किसके साथ ऑप्शन बी के साथ चला देगा कनाड़ा चलिए आगे बढ़ते हैं अगर आपको इस सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी ल पावा पूरी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है भारतिया रिजर्ब बैंक के स्थापना कब हुई 1936 35 1925 या 1920 में तो बारवे नवा प्रस्ण का राइट आंसर है ऑप्शन बी 1935 में ठीके तो एक अप्रेल 1935 इस प्रस्ण का राइट आंसर हो दाएगा ऑप्श अबूल कलाम तो तेरा नमर प्रस्ण का जोई बच्चे लाइफ टेट में ऑप्शन नमर एक को दे रहे हैं उनका सही जवाब होजागा सर सयद आमद खां ऑप्शन ए इस प्रस्ण का सही जवाब है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण महात्मा गांधी ने भारत मे पहली बार सत्यागरा कहां किया था नलंदा में चंपारन में वैसाली में या डी छपरा में तो इस प्रस्ण का सही जवाब है ऑप्शन भी चंपारन में चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है इंदर धनुस में सबसे उपरी भाग में कौन सा रंग होता है चलिए जल्दी से लाइब चेट में आंसा करेंगे एक्जाम देने से पूर्व आपको सभी क्रेस को अटेंब कर लेना है क्यों कि सब्सक्रेस को इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम की द्रिश्टी से तो चलिए इस प्रस्ण का सई जवाब का उप्शन डी के साथ चला जएगा ल ओप्शन ए अमेरिका में चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण स्क्रीन पर है राम कृष्ण मिशन के स्थापना किसने की स्वामी दयानंद स्वामी नित्यानंद स्वामी विवेकानंद यह उप्शन डी इनमें से कोई नहीं स्वामी विवेकानंद को उसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है राम कृष्ण मिशन के स्वामी विवेकानंद ने की ती और कब की ती डेट बता देते हैं तो डेट है आपका अगला प्रस्ण पर भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का निर्धारन कौन से सीमा रेखा करती है बताएंगे जलिए इसका राइट आंसर क्या होगा तो चलिए लाइट प्रस्ण में जो वच्चे ऑप्शन नमर सी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा रेड क्लीप रेखा ऑप्शन सी इस प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है डांडी मार्च कहां से प्रार और यहां तो चलिए बिस नमर प्रस्ण का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी किसा ला देगा है एड्यू ठीके दोस्तों सोना कर राशानिक संकेत आपका एड्यू होता है ऑप्शन 20 प्रस्ण का राइट आंसर हो जाएगा चलिए इस इक साथ आगे बढ़ते हैं अगला प सब्सक्राइब करें तो एक बर प्लीज चनल को भी सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेश कर देंगे ताकि आने वाले समय में क्रेश को आप से मिस ना हो नेक्स्ट कुस्टन है कनिस्क का संबंद किसे राजवन से था चलिए जल्दी-जल्दी से लाइफ चेट में सभी लोग आंसर करेंगे तो इसका सही जबाब है औप्षन ए नहीं इस प्रस्ण का राइट अंसर ऑप्षन बी हो जाएगा कुसान से ठीक है कनिस्का संबंद कुसान वं से था ऑप्षन बीज प्रस्ण का सही जबाब हो चलिए आगे देखते हैं चरक किसके परसित दरवारी वह देखे राइट आगे देखते हैं वंदे मातरम को किसी ने लिखा है जल्ली से बताएंगे इसका राइट असर क्या होगा तो चलिए वंदे मातरम को ओप्सन डी होज़ेगा बंकिम चंद्र चटर जी ने लिखा है ओप्सन डी इस प्रस्न का सही जबाब हो जाएगा चलिए इस एक साथ आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न दादा साहिब फाल के पुरुसकार किस चेतर में दिया जाता है फिल्म खेल संगीत यू औप्सन डी पत्रकारिता तो इस प्रस्न का जो साही जबाब है आपका उप्सन चलाज़ेगा एक साथ फिल्म के डिया जाता है ठीक है दो करना characterized और साहा शय जबाब्सकार आपका फिल्म के चेतर में अगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण सम्पत्ति को अधिकारों की सूची से किस सम्विधान संसोधन द्वारा हटाया गया बताएंगे ये 28 निमर प्रस्ण आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है तो चलिए देखते हैं कितने बच्चे इसका सही जबाब करते हैं तो आइए इ जबाब किस नदी के तट पर इस्तीत हैं तो इस प्रस्ण का साई जबाब है आपका ओप्षण बी ओजागा जहेलाम नदी के तट पर आपका स्रीनगर इस्तीत हैं चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुछन है वायमनडल की सबसें निचली परत क्या कहला आती है बताए के सेशन में टोटल 30 प्रसंते उमिद करेंगे सारे के सारे प्रसंत आपको इंपोर्टेंट लगेंगे अगर आपको यह सेशन अच्छा लगा तो सभी लोग सेशन को लाइक करकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे तो चलिए कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेस कोर्स के स अड़करा हुआ प्रसंते हैं यहड़ के सारे के सारे कि अर्चा लगे सारे शारे क्स्म टॉडिकल करदे में आपको